सभी को नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को हमारे यूट्यूब परिवार की तरफ से होली की शुभकामनाएं और आशा करता हूं कि आपका होली का त्यौहार और पढ़ाई दोनों ही अच्छे चल रहे होंगे और आपका स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा होगा। तो आज का टॉपिक हमारा है, आपने थंबनेल पे देख लिया होगा कि क्या कारण है कि हिंदी माध्यम का एक तो रिजल्ट कम आ रहा है। जैसे कि एक UPSC की annual report आती है, उसके अंदर ये डाटा आए और उन डाटा के साथ हम तर्क के साथ बात करेंगे और साथ में ये भी पता लगाएंगे कि समस्या कहाँ पे है और उसका समाधान कहाँ पे है, इसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। यानी हमेशा हम आशावादी नज़रिए के साथ आगे बढ़ते हैं और उन्हीं पे हम बात करने वाले हैं। इसके अलावा एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है वो सभी एस्पिरेंट के लिए कि कौन सा सब्जेक्ट उनको चुनना चाहिए। जैसे ऑप्शनल सब्जेक्ट हम लेते हैं तो कौन सा ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको चुनना है, ये भी इस रिपोर्ट में अच्छे से बताया गया है किस ऑप्शनल सब्जेक्ट में कितने लोगों का सिलेक्शन होता है। तो कितनी अच्छी बात है कि हम हमारे सामने ऐसी रिपोर्ट हो और आप उस रिपोर्ट को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हो। तो सबसे पहले हम चलते हैं UPSC की रिपोर्ट पे और आशा करता हूं कि आप इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करोगे और कमेंट करके भी बताओगे कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है। तो आप स्क्रीन पर देखना, हम अभी डाटा की बात करते हैं। सबसे पहले 2019 की डाटा देखते हैं, इसमें क्या बताया गया है। तो आपको ये तो पता होगा कितने लोग फॉर्म भरते हैं एग्जाम का। 2019 में 11 लाख लोगों ने एग्जाम को फॉर्म भरा है और उनमें से पाँच लाख अड़सठ हज़ार लोग एग्जाम में अपीयर होते हैं। यानी आपका कंपटीशन कहाँ पे है? सबसे बड़ा कंपटीशन आपका Prelims exam है, जहाँ पे लगभग पाँच छः लाख लोग बैठते हैं और कितने लोग मेंस के लिए क्वालिफाई होते हैं, दस से ग्यारह हज़ार। तो पूरा पूरा फोकस मुझे ये लगता है कि इस समय आपको प्री पे कर देना चाहिए। जैसा कि मैं भी आपके साथ 2022 में एग्जाम दे रहा हूँ तो मैंने भी अपना पूरा फोकस Prelims को कर दिया है, क्योंकि यार मेंस में तो ये होता है कि कंपटीशन वहाँ पे कम भी होगा, उस समय टाइम भी हमें मिल जाएगा। जैसे प्री के बाद में इस बार अच्छे खासे दिन भी आपके पास मेंस के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है, ग्यारह हज़ार लोग मेंस के एग्जाम में इस साल ग्यारह हज़ार आठ सौ पैंतालीस लोग मेंस के एग्जाम में बैठते हैं और फिर इनमें से तेईस सौ लोगों का क्या होता है, इंटरव्यू कॉल होता है और फाइनल सिलेक्शन कितना का होता है, नौ सौ बाईस का होता है। तो ये दो हज़ार उन्नीस की डाटा है जो आपको पता लग गया कि कितने लोग एग्जाम में बैठते हैं, प्री में, मेंस में और इंटरव्यू में कितने लोग जाते हैं और वहाँ से फाइनल सिलेक्शन कितने लोगों का होता है। तो अब हम 2019-20 के मीडियम को लेकर बात करते हैं कि किस मीडियम से कितने लोगों का सिलेक्शन है, कितने लोग एग्जाम में अपीयर होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यही होती है। हिंदी माध्यम के साथ एक प्रॉब्लम यहाँ पे साफ साफ समझ में आ रही है कि जैसे अभी हमने बात की कि पाँच लाख लोग एग्जाम में बैठते हैं और मेंस के एग्जाम के लिए दस से ग्यारह हज़ार लोग ही मेंस के एग्जाम में जा पाते हैं। तो इनमें से हिंदी मीडियम के कितने हैं, एक बार गेस करो आप, कितने लोग हिंदी मीडियम के ऐसे होंगे जो मेंस के एग्जाम लिखते होंगे? मात्र पाँच सौ लोग ऐसे हैं। अब ये देखो आप, ग्यारह हज़ार में से पाँच सौ लोग हिंदी मीडियम से मेंस के एग्जाम देने जाते हैं, अपेयर होते हैं मेंस में। तो समस्या कहाँ पे आप समझ लो, समस्या है आपकी Prelims के एग्जाम। और जहाँ तक मेरा आकलन जो है, Prelims exam में भी आपका सी सेट है ना, बहुत बड़ी प्रॉब्लम कर रहा है आपको। और अभी तो हम ये भी नहीं कह सकते, किसी पे ब्लेम नहीं कर सकते कि सी सेट मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड है या मतलब उसमें ज़्यादा समस्या है। मैं खुद एक हिंदी माध्यम का विद्यार्थी हूँ, खुद एक ह्यूमैनिटीज़ बैकग्राउंड का विद्यार्थी हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि सी सेट पे आपको काम करने की आवश्यकता है। आ, मतलब थोड़ा सा उसमें अनुवाद को लेकर तो मैं भी ये कहता हूँ कि अनुवाद थोड़ा सा अजीब सा आता है उसमें, लेकिन यदि हम सिलेबस की बात करें और क्वालिफाइंग नेचर का है तो 27 क्वेश्चन हमें करने हैं, तो यार इतना तो हमें करना पड़ेगा। मैंने देखा है कि मेरे बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जिनका जीएस में स्कोर 120, 130 आता है, लेकिन सी सेट में 20, 30 या 40 स्कोर आता है। तो कहीं ना कहीं हमें सुधार करना पड़ेगा। हम किसी पे ब्लेम नहीं लगा सकते, हम आलोचना नहीं कर सकते, हम केवल सुधार कर सकते हैं। तो एक प्रॉब्लम हमने यहाँ पकड़ी है कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है हिंदी माध्यम की, कि प्री ही पास नहीं कर पा रहे हैं। तो आपको प्री पे फोकस करना पड़ेगा। आपकी जो भी समस्या है कि प्री में क्या आपकी बुनियादी समस्या है, मैंने कितने वीडियो उस पर बना दिए हैं, तो आप लगातार इन वीडियो को देखते रहो और सुधारो। और मैंने ये भी बताया कि UPSC का कितना एक कोर एरिया होता है, अच्छे से ट्रेंड एनालिसिस करके आपको बताया। डेली ऐसी वीडियो बना के लाता हूँ, आप ज़रूर उनको देखना, आपको हेल्प मिलेगी। और ये भी बताऊंगा कि प्री एग्जाम में लास्ट में वीडियो में बताऊंगा कि प्री एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है। सबसे पहले हम 2019 के और 20 के डाटा देखते हैं। यहाँ पे देखना 11,000 लोग टोटल क्या है मेंस के एग्जाम में अपीयर हुए, जिनमें से 10,723 लोग, मतलब 11,000 में से 10,000 लोग किसके, English मीडियम के विद्यार्थी हैं। मतलब English मीडियम के विद्यार्थी Prelims एग्जाम ज़्यादा पास करते हैं। और इसी प्रकार आप 2020 के डाटा देखो, 10,337 लोगों में से 9,720 लोग English मीडियम के मेंस के एग्जाम में बैठे हैं। आप ऊपर देखना English मीडियम के हैं, ठीक है, English मीडियम के विद्यार्थी हैं। अब आते हैं हम हिंदी मीडियम के, ठीक है। तो हिंदी मीडियम के यहाँ पे आप देखना, ठीक है, 2019 के एग्जाम में देखिए पाँच सौ इकहत्तर लोग मेंस के एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है। 19 में मैं भी इसमें शामिल था, पाँच सौ इकहत्तर में मैंने भी मेंस की एग्जाम 2019 में दी थी। और 2020 में चार सौ छियासी लोग, चार सौ छियासी लोग 2020 में केवल हिंदी माध्यम से मेंस लिखते हैं, ठीक है। तो आपको ये पता लग गया होगा कि समस्या कहाँ पे है, क्योंकि यहाँ पे Essay writing, जनरल स्टडीज ये पेपर है, इसमें पता लग जाता है आपको कि कितने लोग अपेयर हो रहे हैं। यहाँ पे आप देखना जीएस फर्स्ट में चार सौ चौरासी, तो ये रेशियो ये आ रहा है कि 2020 के एग्जाम में 480 लोग मेंस के एग्जाम में बैठे थे हिंदी माध्यम से, ठीक है, ये आपको पता लग गया होगा। और चार सौ बयासी में से ये देखो फिर है ना आ, कितने लोग हैं इंटरव्यू के लिए अपेयर होंगे, तो इनका तो हमें डाटा फिक्स डाटा नहीं है, लेकिन इतना आइडिया है कि 100 से 150 के बीच में पक्का ऐसे लोग हैं जो मेंस पास करके गए इन चा-, इन चार सौ पाँच सौ में से, मतलब इन पाँच, हम देखें 500 लोगों में से 100 से 150 लोग मेंस में अपेयर हो, इंटरव्यू में अपेयर हो रहे हैं, तो ये मतलब यहाँ पे तो ज़्यादा समस्या नहीं है, रेशियो भी ठीक ही लग रहा है। और बाद में फाइनल सिलेक्शन कितना हो रहा है, जब सौ डेढ़ सौ लोग हिंदी माध्यम के इंटरव्यू देने बैठ रहे हैं फिर एग्जाम में, है ना, मतलब इंटरव्यू में जा रहे हैं, तो उनमें से कितना सिलेक्शन है, तीस से चालीस। इस साल हम देखें तो चौबीस से तीस के बीच में लग रहा था, उससे पहले तीस से चालीस लग रहा था। तो समस्या वहाँ पे ज़्यादा नहीं है। फिर इसका मतलब एक बात तो तथ्य हमें ये तथ्य बता रहे हैं कि समस्या कहाँ पे है, ठीक है, इस पर आपको ध्यान देना पड़ेगा, आपको काम करना पड़ेगा। ये आप आराम से आप देख सकते हो यहाँ पे। और अभी हम ऑप्शनल सब्जेक्ट की बात करें, यहाँ पे भी एक साफ साफ दिख रहा है कि हिंदी मीडियम वाले कहाँ गलती कर रहे हैं, ठीक है। जैसे हम ऑप्शनल सब्जेक्ट की बात करें तो हिंदी माध्यम में सिलेक्शन किन सब्जेक्ट से ज़्यादा ये बता रहा है कि एक तो हिस्ट्री है, हिंदी साहित्य है, ऐसे सब्जेक्ट मतलब अच्छे सब्जेक्ट माने गए। और ज्योग्राफी मतलब बुरा हाल है, मतलब एक तरह से बुरा हाल ही कह सकते हैं। ये डाटा भी बता रहे हैं कि ज्योग्राफी, फिलोसफी, अन्य जो सब्जेक्ट है ऐसे हिंदी माध्यम में, उनका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, इनका हालत ख़राब है, यहाँ से सिलेक्शन बहुत ही कम लोगों का हो रहा है, ठीक है। ये भी हम अभी चलते हैं कुछ डाटा पे चलते हैं कि जैसे सबसे पहले हम लिटरेचर के सब्जेक्ट देखते हैं एक बार।
ठीक है। जैसे लिटरेचर के सब्जेक्ट देखिए कितने लोग मतलब एग्जाम में बैठ रहे हैं, आपको आइडिया लग जाएगा कि ये सब्जेक्ट आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। जैसे आपको पता है कि मैंने भी चार महीने ज्योग्राफी से देने के बाद में ये डिसीजन लिया था कि मुझे अब हिंदी साहित्य से देना है, क्योंकि ज्योग्राफी का हाल मैं कह रहा हूँ ना, बहुत तो हिंदी मीडियम को लेकर उतना अच्छा नहीं है, बुरा हाल है, इसलिए ये डिसीजन तो लेना पड़ता है हमें भी। यहाँ पे आप देखना हिंदी लिटरेचर का देखो, मतलब एक सौ इक्यानवे लोग यानी दो सौ लोग, मतलब 200 लोग ऐसे हैं हिंदी हिंदी माध्यम के या English मीडियम के भी हिंदी साहित्य लेते हैं, तो 200 लोग ऐसे हैं जो हिंदी लिटरेचर लेते हैं और सक्सेस रेशियो भी इनका ठीक है, six point eight percent success ratio है इनका फाइनल सिलेक्शन में, तो अच्छी बात है। और मतलब फाइनल सिलेक्शन तेरह लोगों का हिंदी साहित्य से होता है। और ऐसे ही हम हिस्ट्री के अभी देखने वाले हैं, उनका भी रेशियो में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जैसे संस्कृत साहित्य वो भी ठीक है, मतलब रेशियो इनका कमज़ोर है। सिंधी साहित्य का यहाँ पे देखना इनका अच्छा है कि दो लोग मतलब मेंस में बैठे हैं जिनमें से एक का सिलेक्शन हो गया है, तो ये फिफ्टी परसेंट रेशियो है। तो लिटरेचर के सब्जेक्ट भी लिए जा सकते हैं, ऑप्शनल सब्जेक्ट के तौर पर लिटरेचर के सब्जेक्ट अच्छे माने जाते हैं, ठीक है। तो एक चीज़ है यार, एक तो कोई सब्जेक्ट है, जैसे हम अभी बात करते हैं ज्योग्राफी पे, ठीक है। आप यहाँ पे ज्योग्राफी के देखो, लगभग दो हज़ार लोग, उन्नीस सौ लोग मेंस के एग्जाम में ज्योग्राफी से बैठ रहे हैं और हिंदी हिंदी साहित्य से कितने बैठ रहे हैं, दो सौ लोग बैठ रहे हैं। तो नंबर ऑफ स्टूडेंट जिस सब्जेक्ट में ज़्यादा बैठेंगे तो उसमें सिलेक्शन रेशियो भी आपका कम होता चला जाएगा। तो एक चीज़ एक चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ है, जैसे ज्योग्राफी सब्जेक्ट की बात करें तो यहाँ पे English मीडियम और हिंदी मीडियम का भी कंपटीशन रहेगा। जो स्केलिंग होती है उसमें कहीं ना कहीं English मीडियम के विद्यार्थी आगे जा रहे हैं, क्योंकि सिलेक्शन रेशियो में बात करें 2019 और 20 के डाटा देखें, ज्योग्राफी से एक या दो लोगों का सिलेक्शन है। आप देख लेना चाहिए, क्योंकि मैं तो लगातार इन चीज़ों को देखता हूँ, जो तथ्य सामने उसमें हिंदी माध्यम की बात करें, जैसे यहाँ पे 105 लोगों का सिलेक्शन हुआ है ना, कि 1900 लोगों में से 105 लोग फाइनल सिलेक्शन ज्योग्राफी से हुआ है जिनका, जिनमें आप ये मान के चलो हंड्रेड से ज़्यादा मतलब English मीडियम के हैं, हिंदी माध्यम के आपको दो तीन ही देखने को मिलेंगे, ठीक है। और 2020 में शायद एक मेरे नज़र में एक बंदा था जिनका सिलेक्शन हुआ था ज्योग्राफी से। तो ये सब्जेक्ट आपको इसे जानना चाहिए यार, जब आप अपनी सेल्फ स्टडी करते हो, स्ट्रेटजी बनाते हो, UPSC रिपोर्ट जारी करती है, तो इन चीज़ों को देखा करो। ये रिपोर्ट आपको UPSC की साइट पे मिल जाएगी, ठीक है। और आप लोगों का कमेंट हुआ तो मैं एक काम करूँगा, ये अपने टेलीग्राम चैनल पे भी शेयर कर दूंगा, आसानी से आप इनको देखना और इनसे आप अपने आइडिया बना सकते हो, अपने आकलन कर सकते हो कि आपको कहाँ सुधार करना है, ठीक है। अभी कुछ सब्जेक्ट और देख लेते हैं एक बार, जैसे बहुत सारे डाटा दिए गए हैं, ये तो हम कुछ डाटा पे बात कर रहे हैं। जैसे हम हिंदी माध्यम में आप यहाँ देख सकते हो, आ, देखना आप, जैसे आप आ, लोक प्रशासन सब्जेक्ट का देखो यहाँ पे, मतलब दस से पंद्रह लोग हिंदी माध्यम के हैं जो लोक प्रशासन सब्जेक्ट ले रहे हैं, यानी कितने कम लोग ले रहे हैं। इसका मतलब ये बात तो सत्य है कि जिस सब्जेक्ट में लोग कम होते जा रहे हैं उनका कहीं ना कहीं सिलेक्शन कम हो रहा है, इसी वजह से लोग उनको कम प्रीफर कर रहे हैं। जैसे हम और ऊपर चाहें तो ऊपर जाके देख सकते हैं, जैसे आप हिस्ट्री का देखना, यहाँ पे हिस्ट्री का देखो, ठीक है। हिस्ट्री के हिंदी माध्यम में अच्छा है, मतलब आप ये देखो 2019 में एक सौ छत्तीस लोग थे और 2020 में भी 93 है, कम नहीं है, मतलब ठीक है। और उनमें से फिर फाइनल सिलेक्शन भी ठीक ठाक मिल जाएगी आपको, ठीक है। इसी तरह आप ज्योग्राफी का देखो, अब ज्योग्राफी के देखो हाल 2019 में 115 लोग मेंस एग्जाम दे रहे थे, जिसमें मैं भी शामिल था, और बाद में क्या हुआ, बहुत कम हो गए, 75 लोग इसमें शामिल हो रहे हैं। तो धीरे धीरे इनका कम हो रहा है। हिंदी माध्यम में ये बात सही है कि सही से आप अपनी स्ट्रेटेजी बनाओ ना, एक प्लानिंग बनाओ कि मुझे ये सब्जेक्ट लेना है, सोच समझ के लेना है कि किसमें मार्क्स अच्छे आ रहे हैं, या आप लगातार देखते रहो कि टॉपर्स का सिलेक्शन होता है तो जब मार्कशीट आती है तो उसमें बताया जाता है कि किसके क्या सब्जेक्ट है, किसमें कितने मार्क्स आते हैं। तो ये आंकलन आप सही से करोगे ना, और सही से आपको कोई गाइड करने करने वाला हो, बहकाने वाला नहीं हो, तो आप रियल में आपका सिलेक्शन हो सकता है। और मैं तो बोल रहा हूँ ना कि समस्या मेंस में इंटरव्यू में नहीं है, समस्या है प्री की समस्या है। तो इस पर आपको फोकस करना पड़ेगा, ज़्यादा फोकस और जोर इसे पे लगाना पड़ेगा। और जैसे आप इंटरव्यू का भी माध्यम देख सकते हो कि कितने लोग यहाँ पे आ, मतलब इंटरव्यू में कौन सा माध्यम रखते हैं, तो यहाँ पे आप 2019 में देखना एक सौ उन्यासी लोग, मतलब 180 लोग क्या कर रहे हैं मेंस के बाद में इंटरव्यू में हिंदी माध्यम रख रहे हैं। लेकिन इसमें सभी जिनका ऐसे लोग नहीं जिनका माध्यम हिंदी रहा है मेंस के एग्जाम में, इसमें कुछ ऐसे भी हैं जिनका माध्यम English रहा है लेकिन इंटरव्यू का माध्यम उन्होंने हिंदी चुना है। तो इसका मतलब एक तथ्य है इसमें कि 100 से 150 लोग ऐसे हिंदी माध्यम के जो इंटरव्यू फेस कर रहे हैं और उनमें से फिर क्या हो रहा है, 25-30 लोगों का फाइनल सिलेक्शन हो रहा है। तो ये एक मेरे पास डाटा रिपोर्ट थी जिस पर हमने बात की है। मुझे लगता है आपको इससे काफ़ी हेल्प मिलेगी अपनी स्ट्रेटेजी बनाने में, अपनी प्लानिंग बनाने में। और ये भी पता लग गया होगा कि हिंदी माध्यम के साथ समस्या मेंस के एग्जाम नहीं है, प्री के एग्जाम है। और मेंस के अंदर समस्या है तो कौन सा है, अच्छे सब्जेक्ट का चुनाव नहीं करना, मतलब आपको सही से अच्छे सब्जेक्ट का चुनाव करना है, स्कोरिंग वाले सब्जेक्ट का चुनाव करना है। और ये आप मुझे मत पूछना बात कि सर मैं हम कौन सा सब्जेक्ट लें, कि मैं आपके बारे में नहीं जानता आपका क्या बैकग्राउंड रहा है, क्या आपकी सोच है, कैसी आपकी आ, मतलब आप कैसे उसमें इंटरेस्ट रखते हो, तो ये आपको डिसाइड करना है, ठीक है। कभी भी मैं ये किसी पर थोपना नहीं चाहूँगा कि आप ये सब्जेक्ट लो ये अच्छा है। जैसे मेरी मर्जी थी कि ज्योग्राफी मेरा स्कोर अच्छा नहीं था तो मुझे लगा हिंदी साहित्य लेना है तो मैंने लिया। अब पता नहीं नंबर उसमें आगे कितने आएंगे नहीं आएंगे, ज्योग्राफी से कम हो जाए उसका कोई आइडिया नहीं है। लेकिन अभी खुद पर विश्वास है कि यार हिंदी साहित्य ठीक है, ये पढ़ के हम आगे अच्छा कर सकते हैं, ज्योग्राफी से ज़्यादा अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो यही मेरी सोच थी और इसीलिए मैंने हिंदी साहित्य का फिर चुनाव किया था। तो ठीक है, ये बात है। इसके अलावा जैसे एक एक आशावादी नज़र, आशावादी जो नज़रिया है वो भी हमारे लिए हेल्प करेगा। जैसे अभी IAS का कैडर आवंटन हुआ है तो हमारे लिए खुशी की बात भी है कि जैसे पिछले क्या हुआ था 2-3 सालों के अंदर आप देखोगे 2017, 18, 19 के अंदर आ, हिंदी माध्यम से प्रॉपर IAS मेरे हिसाब से बहुत कम लोग बने या नहीं बने होंगे, मुझे इसके बारे में डाटा नहीं है। और जहाँ तक एक आइडिया है कि उस समय 2017, 18, 19 के अंदर हिंदी माध्यम से शायद IAS नहीं बने होंगे। फिक्स आइडिया तो मुझे नहीं, आपको आइडिया हो तो कमेंट करके बताना। लेकिन इस साल 2020 के अंदर एक आशावादी नजरिया है, 3 लोगों को हिंदी माध्यम से प्रॉपर IAS बनने का मौका मिला, तो यह बहुत अच्छी बात है।
और ये तीन लोग ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूँ, अपने चैनल पे लेके भी हूँ, आपको बताओ, आपने इंटरव्यू देखा होगा। जैसे हम सबसे पहले सुनील जी की बात करें तो अभी हाल ही में कैडर आवंटन हुआ है, तो जैसे सुनील जी दो सौ छियालीस रैंक है और सुनील जी का बैकग्राउंड ऐसा है कि इन्होंने बीए किया है, वो भी प्राइवेट किया है, मतलब एकदम सामान्य पृष्ठभूमि से अपनी इनकी स्कूलिंग हिंदी माध्यम से सरकारी स्कूल में हुई है, सरकारी कॉलेज में हुई है, मतलब प्राइवेट किया है। बीए तो उन्होंने मतलब इस कॉलेज रेगुलर नहीं किया था। तो ये देखो ना, आप सामान्य लोग जब हिंदी माध्यम के सामान्य बैकग्राउंड से निकल के IAS बन रहे हैं तो आप क्यों नहीं बन सकते हो? हमें तो एक सीट चाहिए ना, हमेशा ये रखो कि यार हम कर सकते हैं, हमें डरना नहीं है किसी बात से, ठीक है। तो इनको मिला, इनको बधाई हो कि इनको गुजरात के राउंड हुआ है। इसी तरह जैसे आप गिरधारी लाल जी मीना को देखो, एकदम सामान्य बैकग्राउंड से हिंदी माध्यम के बीए इन्होंने हिस्ट्री से किया था, तो इनका आप देखो राजस्थान के हैं, ठीक है। और फिर देवेंद्र मीना है, तो इनको भी प्रॉपर IAS मिला है। तो तीन लोग ऐसे हैं जो आपको सही दिशा दे रहे हैं कि यार IAS तो बनते हैं, हिंदी माध्यम से बनते हैं, सामान्य बैकग्राउंड से बनते हैं। बाकी आपकी मर्जी, आप मतलब नेगेटिव थॉट में जाते हो या आप ऐसी थिंकिंग पालते हो कि यार हिंदी माध्यम से सिलेक्शन होना ही नहीं है। एक बात है कि यदि आपको ये लगता है कि हिंदी माध्यम से सिलेक्शन नहीं होना आपका, तो आप मीडियम चेंज कर लो, आपको कौन रोक रहा है ना, आपके पास विकल्प तो उपलब्ध है ना। और लेकिन ऐसे विद्यार्थी भी मैं जानता हूँ जो हिंदी माध्यम से ही पढ़े, इंग्लिश मीडियम वो चूज़ नहीं कर सकते, तो उनके लिए मैं हूँ, उनके लिए मैं आपको अच्छे से डाटा बता रहा हूँ, सलेक्शन की चीज़ें बता रहा हूँ कि यार सिलेक्शन हो सकता है आपका कोई मीडियम हो, ठीक है। अब बात करते हैं, मैं मैंने बोला था कि, कि लास्ट में मैं आपको प्री का बताऊंगा कि प्री के अंदर अभी क्या कर देना चाहिए। एक चीज़ मान के चलो कि जैसे आप जो भी अपनी पढ़ाई कर रहे हो, तैयारी कर रहे हो, उसमें एक चीज़ शामिल कर लेना कि प्री के अंदर जो क्वेश्चन आते हैं ना, डायरेक्ट क्वेश्चन बहुत कम देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपका एक बड़ी भूमिका या आपका एक रोल हो जाता है आपके माइंड का ना, कि आप ना कॉमन सेंस टेक्निक यूज में लेना। कॉमन सेंस टेक्निक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें आपको, जैसे आप बहुत सारे क्वेश्चन एमसीक्यू लगाते हो, इस समय बहुत सारे एमसीक्यू कर रहे होंगे आप, तो आप जब मेहनत करते हो ना तो उसमें जितने भी स्टेटमेंट आता है उसमें आप एलिमिनेट करना सीखते हो। कुछ में क्या होता है, कई बार एक्सट्रीम सिचुएशन होती है, उसको एलिमिनेट करना सीखते हो। तो कॉमन सेंस टेक्निक का मतलब है कि आप जब भी क्वेश्चन अटेम्प्ट लो ना, तो आप ये गेस करना या ये आइडिया लगाना कि यार UPSC ये क्वेश्चन क्यों पूछना चाह रहा है, क्योंकि UPSC कभी ये नहीं चाहता ना कि बहुत ज़्यादा आप रट के जाओ, तथ्य रट के जाओ, फिर आप एग्जाम को निकालो। UPSC ये चाहता है कि जिनका दिमाग ठीक से काम करता हो, जिनकी बुद्धि सही से काम करती हो, वो लोग सही से मतलब यहाँ से निकल के जाए, जो मेंस के एग्जाम में फाइनल सिलेक्शन उनका हो। तो मैं इसको बोलता हूँ कॉमन सेंस टेक्निक यूज में लोगे, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा अभ्यास करोगे और अच्छी मेहनत करोगे, previous year क्वेश्चन ज़्यादा निकालोगे तो आपका मतलब प्री रुकेगा नहीं, मैं ऐसी आशा करता हूँ। बाकी और भी ऐसे अच्छे वाले वीडियो हम लगातार लेके आएंगे। मिलते हैं एक और वीडियो में। काफ़ी अच्छा मेरे हिसाब से वीडियो काफ़ी जटिल रहा, क्योंकि हमने <laughs> बहुत सारी चीज़ों की बात की इसमें, बहुत सारे ऐसे तथ्य इसमें आए हैं जिन पर हमने बात की है, तो थोड़ा बड़ा भी हो गया होगा, थोड़ा सा जटिल बन गया होगा। आशा करता हूँ इसको आप प्यार दोगे, लाइक शेयर जरूर करोगे, क्योंकि ऐसे ही काम की वीडियो यदि आप सही टाइम पे देख लो तो आपको एक नज़रिया मिलेगा, सही दिशा मिलेगी। यही आशा के साथ मैं वीडियो समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।